हेलो दोस्तों, welcome to Shashank Vishwakarma academy. और आज हम लोग सीडीपी का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को देखेंगे, जिसमें इस इस जो ये वाला टॉपिक है, इससे एग्जाम में क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछे ही जा रहे हैं, ठीक है, चाहे फर्स्ट हो चाहे सेकंड हो, मतलब कि फर्स्ट पेपर में भी पूछा जा रहा है और सेकंड पेपर में भी पूछा जा रहा है। तो कोशिश यही रहेगी कि ये रिवीजन के तौर पे है और जिसका एग्ज़ाम होना है तो वो पहले देख के ही जाए, क्योंकि क्वेश्चन आएगा और कंफ्यूजन हो सकती है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, इस पे टॉपिक है हमारा लर्निंग डिसेबिलिटीज़, अधिगम अशक्तता, और इसमें कुछ जो प्रकार हैं उनको देखेंगे। तो सबसे पहले इस पे दिया गया है कि क्या होता है, पहले ये देख लें कि क्या होता है ये। तो कुछ छात्र पढ़ने, लिखने, मौखिक अभिव्यक्ति, शब्दों की वर्तनी करने या फिर गणित एवं तार्किक को समझने आदि में अशक्त अथवा कमजोर होते हैं, ठीक है। तो ये एक तरीके से कमजोर वाला ही है। इस प्रकार की अशक्तता को ही अधिगम अशक्तता कहा जाता है, ठीक है। तो इसके कितने प्रकार होते हैं वो अब हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले इसका फर्स्ट प्रकार है अफेजिया, ठीक है। तो इस पे जो होता है वो है भाषा एवं संप्रेषण से अधिगम अशक्तता को अफेजिया कहा जाता है, ठीक है, भाषा एवं संप्रेषण को। तो इससे पीड़ित छात्र मौखिक रूप से, देखिए अब ये ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट है आपका, इससे पीड़ित छात्र मौखिक रूप से सीखने एवं से अपने विचारों को अभिव्यक्त प्रदान करने में कठिनाई का अनुभव प्रदान करता है। समानता मस्तिष्क में किसी प्रकार की क्षति से यह विकार उत्पन्न होता है, ठीक है। तो देखिए सिंपल सिंपल क्वेश्चन तो आपका खाली वन टू फिफ्थ में ही आएगा, जो फर्स्ट फर्स्ट पेपर उसी में आएगा, बट जो सेकंड पेपर है उसमें आपको वर्डिंग्स में मिलेगा, आपको लेंदी क्वेश्चंस मिलेगा, मतलब घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, फिर उसको आपके बाद आंसर बताना होगा कि क्या इस पर इसका आंसर होगा, ठीक है। तो शॉर्ट में भी याद रखिए और प्लस ये याद रखिए किस चीज़ पे है। तो मेन यही है कि जब आपको ये पता होगा कि ये मौखिक रूप से सीखने एवं से अपने विचारों को अभिव्यक्ति प्रदान करने में कठिनाई होता है, तो फिर चाहे जैसा भी घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा जाए इससे, जैसे कि बच्चे को कठिनाई होता है, कुछ भी लगा दें तो आपको खाली याद हो जाएगा कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, अफेजिया हो जाएगा, ठीक है। फिर ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट पॉइंट है इसका, और इसमें दिया गया है डिसलेक्सिया, ठीक है। तो इसमें क्या है, यह एक व्यापक शब्द है जिसका संबंध पठन विकार से है, ठीक है, पढ़ने का से है। इसमें बच्चों को लिखने, पढ़ने, शब्दों पहचानने, समझने और याद करने, अक्षरों के क्रम को पढ़ने में कठिनाई महसूस होती है। डिसलेक्सिया से पीड़ित बच्चे बी और डी, शॉ और वॉज, न्यूक्लियर और अनक्लियर में अंतर नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो ये वाला तारे ज़मीन वाले मूवी में भी था जो बच्चे को, तो यही वाला था ये, तो डिसलेक्सिया हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है, मतलब कि डिसलेक्सिया हो जाएगा। तो इस पर क्या है कि जस्ट अपोजिट वाला मान सकते हैं आप लोग कि जो आगे से है वो पीछे से दिख रहा है, जैसे कि बी डी हो जाएगा। इसमें काफ़ी कंफ्यूजन होती है लोगों को, ठीक है, बच्चों को मतलब कि। और सौ का हो जाएगा वॉज, वॉज दिखता है, और न्यूक्लियर का क्या दिखेगा, अनक्लियर दिखेगा, मतलब कुछ मिला, कुल मिला के <clears throat> वो पहचान नहीं पाते हैं शब्दों को, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, डिसलेक्सिया। फिर इसके बाद दिया गया है अप्रेक्सिया और डिस्प्रेक्सिया। तो इसमें क्या है, यह एक ऐसा शारीरिक विकार है इसके उसके कारण व्यक्ति मांसपेशियों के संचालन से संबंध सूक्ष्म गति कौशल जैसे लेखन, लिखन से चलने, टहलने, बोलने में और निपुण नहीं हो पाते हैं, ठीक है। वह हाथ एवं आंखों के बीच समन्वय एवं संतुलन स्थापित नहीं कर पाते हैं, ठीक है। कुल मिला के ये है कि कमी है। और इसमें क्या है, मांसपेशियों वाला अगर कोई आएगा तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डिसलेक्सिया, सॉरी डिस्प्रेक्सिया या फिर अप्रेशिया, ठीक है, प्रेक्सिया। फिर इसके बाद दिया गया है इस पे और डिसग्राफिया। देखिए ग्राफिया से समझ में आ रहा ग्राफ, और ग्राफ में क्या हो जाएगा, इसमें लिखने संबंधी हो जाएगा, तो इसका क्या हो जाएगा, डिसग्राफिया लिखने संबंधी अशक्तता को कहा जाता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ग्राफ से याद रखिए, ग्राफ में क्या होता है, लिखना पड़ता है, मतलब कि थोड़ा बहुत लाइनिंग ड्रॉ करनी पड़ती है, तो इससे याद रखिएगा लिखना संबंधी। तो इसमें या तो बच्चा ठीक से लिख नहीं पाता है अथवा उसकी लिखावट ठीक नहीं हो पाती है। समानतः इसका कारण हाथ, हथेली या फिर उंगलियों जो संबंधी गड़बड़ियां होती हैं, ठीक है, या तो उसके हाथ तो कुछ प्रॉब्लम होगी या फिर कुछ अदर प्रॉब्लम होगी, जैसे कि पसीना आना भी हो जाता है इस पर। तो इसके अतिरिक्त मस्तिष्क संबंधी कुछ गड़बड़ियों के कारण भी यह अधिगम अशक्तता संभव है। शारीरिक रूप से अक्षम बालकों में समानता यही होता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। <clears throat> Dysgraphia का क्या हो जाएगा, लिखने संबंधी है ये, इतने सही मेरे ख्याल से याद हो जाएगा, बाकी फिर आप लोग प्रैक्टिस करिएगा। और फिर इसके बाद है डिसकैलकुलिया। अब देखिए कैलकुलेशन से ही इसको समझ में आता है, कैलकुलेशन कहाँ पे होती है, मैथ में होती है, ठीक है। तो ये गणित के बच्चे हो जाएंगे जिनको आता नहीं है। और फिर इस पर क्या दिया गया है, या एक ऐसा अधिगम अशक्तता है जिसमें बच्चे गणित, अंक गणित को समझने में कठिनाई का अनुभव करते हैं, ठीक है। ज़्यादातर बच्चे इसमें आपको मिल जाएंगे। और इससे न्यूमलेक्सिया भी कहा जाता है। डिसकैलकुलिया कई प्रकार के होते हैं, ग्राफिक, ग्राफिकल्स डिसकैलकुलिया और लैक्टिक, लेक्सिकल्स डिसकैलकुलिया और प्रैक्टोनोस्टिक डिस्क आदि, ठीक है। तो काफ़ी प्रकार के हैं, बट मेन इसका यही है।
क्वेश्चन आएगा तो इसी से आएगा, तो इसको याद रखिएगा, ठीक है। कैलकुलेशन से याद रखिए कैलकुलिया, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा ये, ठीक है, आंसर कह रहा है ये वाला हो जाएगा मैथ्स और या फिर अंक गणित या गणित, ठीक है। फिर इसके बाद दिया गया है और ये लास्ट है, इसमें दिया गया है डिस्मॉर्फिया, ठीक है। अब डिस्मॉर्फिया एक ऐसा मनोविकार है जिसमें व्यक्ति को यह भ्रम हो जाता है कि उसके शरीर के कुछ अंग बहुत या अपूर्ण है, वह अपने शरीर के विभिन्न अंगों की तुलना दूसरे लोगों से करना, करने लगता है। इसका प्रतिकूल से प्रभाव उसके अधिगम पर पड़ता है, ठीक है। अब देखिए इसको याद कैसे करेंगे। अब देखिए इसके लिए मैंने थोड़ा सा देखिए ये क्या लिखा हुआ है, मोर दिखा हुआ है, ठीक है, डिस्मॉर्फिया है, मोर। अब देखिए मोर की जो बॉडी देखेंगे तो क्या होती है, बहुत सुंदर होती है, ठीक है। तो मोर क्या है, पूरा सुंदर होता है, तो उसी से ही हम लोग देखेंगे कि ये बॉडी से रिलेटेड है, तो मतलब कि शरीर के अंग के कुछ अंग बहुत ही या अपूर्ण होते हैं, ठीक है। तो इससे थोड़ा थोड़ा सा आपको हिंट मिलेगा, जहाँ पे आपको डिस्मॉर्फिया दिखेगा तो मोर से याद आ जाएगा अंग, और अंग से याद आएगा कि जो शरीर के अंग हैं, कुछ अंग है उसमें कुछ मतलब कि ऊपर नीचे होगा, ठीक है। तो वह अपने शरीर के विभिन्न अंगों की तुलना दूसरे लोगों से करने लगता है, ठीक है, तो तुलना करेगा। अब जैसे कि मोर किसी और से तुलना करे किसी बर्ड से, तो वो काफ़ी सुंदर ही होगा, जाहिर सी बात है मोर ही सुंदर होगा, ठीक है। तो इससे थोड़ा सा याद रखिएगा, ठीक। तो ये हमारा कुछ इंपॉर्टेंट जो <coughs> पॉइंट्स थे वो हम लोगों ने देख लिए लर्निंग डिसेबिलिटीज़, और एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिएगा आप लोग, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे हर मतलब कि फर्स्ट पेपर में भी आ रहा है और सेकंड पेपर में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक। चलिए आप लोग देखिए, मिलते हैं थोड़ी देर में या फिर नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। चलिए धन्यवाद।